आज हम देखेंगे सममिति के उदाहरण। नीचे दी आकृतियों को देखकर ज्ञात कीजिए कि इनमें से कौन सी आकृतियाँ सममित है एवं कौन सी आकृतियाँ सममित नहीं हैं। कोई आकृति सममित है या नहीं, यह पहचानने के लिए हम देखते हैं कि क्या आकृति को आधे से मोड़ने पर उसका बायां आधा भाग तथा दायां आधा भाग एक दूसरे से पूर्णतया मिलता जुलता है या नहीं, यानी कि दोनों आधे भाग एक दूसरे के प्रतिबिंब है या नहीं। पहली आकृति के हम इस प्रकार से दो भाग बना सकते हैं। यहाँ हम देखते हैं कि दायां भाग और बायां भाग एक दूसरे के प्रतिबिंब है, यानी वे एक दूसरे से हूबहू मिलते हैं, इसलिए यह एक सममित आकृति है। इसी प्रकार अगर हम दूसरी आकृति की बात करें तो यहाँ किसी भी प्रकार से हम इस आकृति के दो ऐसे भाग नहीं बना सकते जिससे कि दोनों भाग एक दूसरे के प्रतिबिंब हो, यानी कि वे एक दूसरे से हूबहू मिलते हो, इसलिए दूसरी आकृति सममित आकृति नहीं है। इसी प्रकार हम देखते हैं कि आकृति एक की तरह ही आकृति तीन, आकृति पाँच, आकृति छह और आकृति आठ भी सममित आकृतियां हैं और आकृति दो की तरह ही आकृति चार और आकृति सात सममित आकृतियां नहीं हैं। अगला उदाहरण, किसी वस्तु का दायां भाग प्रतिबिंब में बाएं और बायां भाग प्रतिबिंब में दाएं दिखाई देता है। क्या वस्तु और उसका प्रतिबिंब सममित है? दर्पण में वस्तु का दायां भाग बाएं और बायां भाग दाएं दिखाई देता है। इसी को हम पार्श्व व्युत्क्रमण यानी लैटरल इन्वर्जन कहते हैं। यह बात जरूर है कि वस्तु का दायां भाग प्रतिबिंब में बाएं और बायां भाग प्रतिबिंब में दाएं दिखाई देता है, लेकिन वस्तु और उसका प्रतिबिंब एक दूसरे से हूबहू मिलते हैं, इसलिए वे एक दूसरे से सममित भी होते हैं। इसलिए वस्तु और उसका प्रतिबिंब सममित है। अगला उदाहरण, नीचे दी गई प्रत्येक आकृति को पूरा कर सममित आकृति बनाइए। सममित आकृतियों के दो भाग किए जा सकते हैं जो एक दूसरे के प्रतिबिंब होते हैं। चलिए इसी समझ से दी आकृतियों को पूरा करें। पहली आकृति बाईं ओर एक अर्धवृत्त है। हम इसका प्रतिबिंब दाएं भाग में बनाएंगे। ध्यान रहे, प्रतिबिंब बनाते समय हमें ध्यान रखना आवश्यक है कि यह आकार संतुलित अनुपात में बनाया जाए। इसी प्रकार हम देखते हैं कि यहाँ एक छोटा वृत्त भी है। चलिए इसका प्रतिबिंब भी बना लें। फिर हम इस टेढ़ी मेढ़ी रेखा का प्रतिबिंब बनाएंगे। इससे अब यह आकृति पूरी हुई। जैसा कि आप देख सकते हैं, यह एक सममित आकृति है। अब दूसरी आकृति की बात करते हैं। हमें ऊपर का भाग दिया है और नीचे का भाग ज्ञात करना है। मान लीजिए ऊपर का भाग भूमि पर है और हम पानी में इसका प्रतिबिंब देख रहे हैं, तो सोचिए यह आकृति कैसे दिखाई देगी। सोचिए सोचिए।
बिल्कुल सही, यह इस प्रकार दिखाई देगी। इस तरह हम दूसरी आकृति को पूरा कर सकते हैं। इसी तरह अगर हम तीसरी आकृति को पूरा करते हैं तो हमें एक तीर का आकार प्राप्त होगा। यह भी सममित आकृति है। तो आज हमने देखे सममिति के उदाहरण। अगले वीडियो में हम इनसे संबंधित मिथ्या धारणाओं को दूर करेंगे। करेंगे करेंगे।